इस वीडियो में shekhibaaz makkhi पाठ की अभ्यास पुस्तिका को पूरा करेंगे।
नमस्कार सभी को, हिंदी Kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
बच्चों, इस पाठ को अच्छी तरह से समझने के लिए पाठ का अर्थ व इसके अभ्यास प्रश्नों को आप मेरे इस वीडियो में देख सकते हो। अभ्यास पुस्तिका को पूरा करने से पहले रिवीजन के लिए एक बार इस कहानी को पढ़ लेते हैं ताकि आगे उत्तर देने में आसानी रहे। तो बच्चों, एक बार ध्यान से इस कहानी को सुनते जाना। shekhibaaz makkhi. एक था जंगल। उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहां आ पहुंची। शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था, इसलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास भिन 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 करने लगी। क्योंकि बच्चों, ये बात तो आप जानते ही हो, मक्खियां कहाँ बैठती हैं? गंदी चीजों पर, कचरे पर। तो शेर ने दो तीन दिन तक स्नान नहीं किया था, इसलिए उसके ऊपर मक्खी भिन भिन करने लगी। शेर को बहुत मुश्किल से नींद आई थी। उसने पंजा उठाया, मक्खी उड़ गई। लेकिन फिर से शेर के कान के पास भिन भिन शुरू हो गई। अब शेर को गुस्सा आया। वह दहाड़ा, अरे मक्खी दूर हट, वरना तुझे अभी जान से मार डालूंगा। मक्खी ने धीरे से कहा, छी छी, जंगल के राजा के मुंह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है। शेर का गुस्सा बढ़ गया। उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती, ऊपर से मेरे सामने जवाब देती है। चुप हो जा वरना अभी। मक्खी बोली, वरना क्या कर लोगे? मैं क्या तुमसे डर जाऊंगी? मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ, हिम्मत हो तो आ जाओ। शेर आग बबूला हो उठा। उसने कान के पास पंजा मारा। मक्खी तो उड़ गई पर कान जरा छिल गया। मक्खी उड़कर शेर की नाक पर बैठी तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा। मक्खी उड़ गई। अब की बार शेर की नाक छिल गई।
मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती, कभी गाल पर, तो कभी गर्दन पर। शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता। मक्खी तो फट से उड़ जाती। अंत में शेर ऊब गया, यानी वो ये काम करते करते थक गया। वह बोला, मक्खी बहन, अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तुम जीती, बस। मक्खी घमंड में चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी। सामने एक हाथी मिला। मक्खी ने कहा, अरे हाथी, मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है, इसलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा। हाथी ने सोचा, इस पागल मक्खी से बहस करने में समय कौन बर्बाद करे। हाथी ने सूंड ऊपर उठाकर मक्खी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गया। सामने से आ रही लोमड़ी ने ये सब देखा। लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी। इतने में मक्खी ने लोमड़ी से कहा, अरे ओ लोमड़ी, चल मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर और विशालकाय हाथी को भी हरा दिया है। लोमड़ी ने उसे प्रणाम किया, फिर धीरे से बोली, धन्य हो मक्खी रानी, धन्य हो, धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता। लेकिन मक्खी रानी, उधर वह मकड़ी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी, उसकी जरा खबर लो ना। यह सुनकर मक्खी गुस्से से लाल हो उठी। मक्खी बोली, उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते खत्म कर देती हूँ। यह कहते हुए मक्खी मकड़ी की ओर झपटी और मकड़ी के जाले में फंस गई। मक्खी जाले से छुटने की ज्यों-ज्यों कोशिश करती गई, त्यों-त्यों और भी अधिक फंसती गई। अंत में वह थक गई, हार गई। यह देखकर लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराती हुई वहां से चलती बनी। और इस कहानी को लिखा है योगेश जोशी ने। अब बच्चों इस अभ्यास पुस्तिका को देखते हैं, इसमें क्या-क्या दिया गया है। शब्दों के अर्थ पढ़ो और याद करो। जैसे शोभा देना, तो इसका अर्थ क्या है? अच्छा लगना। धन्य हो, बहुत अच्छा कहना।
बर्बाद, खराब या नष्ट करना। विशालकाय, बड़े शरीर वाला। प्रणाम, नमस्ते या नमस्कार। हिम्मत, साहस। किसने किससे कहा? अरे मक्खी दूर हट वरना तुझे अभी जान से मार डालूंगा। ये किसने कहा था? ये तो शेर ने कहा था। और किससे कहा था? मक्खी से, है ना। जंगल के राजा के मुंह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है? ये बात किसने कही थी? ये तो मक्खी ने कही थी। किससे? शेर से। उधर वह मक्खी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी। तो ये लोमड़ी ने कहा, और किसको? मक्खी से। तो यहाँ पर ये मकड़ी आना चाहिए था। अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तुम जीती, बस। तो ये बात शेर ने कही थी, और किससे? मक्खी से। बॉक्स में से सही शब्द छांटकर विलोम शब्द लिखो। तो विलोम शब्द यानी उसके विपरीत अर्थ वाले शब्द, तो इनके अर्थ आपको यहाँ से ढूंढने हैं। जैसे शुरू का विलोम क्या होगा? खत्म। जीवन का मृत्यु, हार का जीत, राजा का रंक, मुश्किल का आसान। पर्यायवाची शब्दों को रेखा द्वारा मिलाओ। पर्यायवाची यानी उसी के समान अर्थ वाले दूसरे शब्द, जैसे हाथी का गज, कुंजर, तो इनका अर्थ भी हाथी ही है। ऐसे ही शेर, सिंह, हरि, राजा, भूप, नरेश, कान का कर्ण, माता, माँ, जननी, गुस्सा, इसका आएगा क्रोध, प्रणाम, प्रणाम का नमस्कार, अधिक, इसका ज्यादा। कहानी में कौन कैसा था? सही वाक्य पर सही का निशान लगाओ। जैसे हमने कहानी से जाना हाथी डरपोक था, नहीं, ये बात गलत है। मक्खी आलसी थी, नहीं। शेर घमंडी था, नहीं। लोमड़ी चालाक थी, हाँ।
प्रश्नों के उत्तर लिखो। कौन कहाँ आराम कर रहा था? शेर जंगल में आराम कर रहा था। मक्खी शेर के ऊपर क्यों भिनभिना रही थी? क्योंकि शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था, इसलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास भिनभिना रही थी। मक्खी को किस बात का घमंड हो गया था? जब शेर ने थककर मक्खी से हार मान ली तो मक्खी को घमंड हो गया, क्योंकि मक्खी को लगा कि जब जंगल के राजा शेर ने ही उसके सामने हार मान ली तो वह तो सबसे ऊपर हो गई। हाथी ने मक्खी को प्रणाम क्यों किया? हाथी ने सोचा, इस पागल मक्खी से बहस करने में कौन समय बर्बाद करेगा, इसलिए वह प्रणाम करके आगे बढ़ गया। जाला किसने बनाया था? जाला मकड़ी ने बनाया था। मक्खी को मकड़ी के जाले में किसने फंसाया? तो मक्खी को मकड़ी के जाले में लोमड़ी ने अपनी चालाकी से फंसाया था। इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें घमंड नहीं करना चाहिए। साथ ही हम चाहें तो किसी घमंडी को अपनी बुद्धि से हरा भी सकते हैं। सही अर्थ को रेखा द्वारा मिलाओ। ये बच्चों आपकी पुस्तक में जो कहानी है उसमें ये मुहावरे आए हैं जिनका अर्थ आपको बताना है। तो जैसे आग बबूला होना, तो इस मुहावरे का अर्थ है बहुत अधिक गुस्सा होना। घमंड में चूर होना, बहुत अधिक घमंड करना। चुटकी बजाते ही खत्म करना, कोई काम बहुत जल्दी कर देना। गुस्से से लाल होना, बहुत गुस्सा आना। खबर लेना, डांटना या फटकारना। इस कहानी में मक्खी घमंडी एवं शेखीबाज है तथा अंत में वह मकड़ी के जाल में फंस जाती है। यदि मक्खी के स्थान पर शेर घमंडी होता तो क्या होता, सोचकर लिखो। तो ये बच्चों आप अपनी सोच के हिसाब से बताओ। जैसे मेरे अनुसार अगर शेर घमंडी होता तो उसे चालाकी से कुएं में गिराना पड़ता।
इस कहानी को एक बार फिर से पढ़ें। कहानी को अच्छी तरह से समझने के लिए इसके अर्थ व अभ्यास प्रश्नों को जरूर देखें। मकड़ी जाल कैसे बुनती है इस बारे में पता करें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। सुझावों व सुधारों के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें।
अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।